हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो मैं चैनल आज जो मैं एक वीडियो अप्लोड कर रही हूँ वो अक्चुली किसी का कमेंट आया था मैंने कॉस्ट पूर कॉलिटी से रिलेटेट अलरेडी दो वीडियो अप्लोड कर रखे हैं मेरा जो first वीडियो था, वो था what are the components of cost of poor quality और जबकि मैंने जो second वीडियो अप्लोड किया है वो एक format को explain किया था कि cost of poor quality को हम कैसे explain करें तो फिर उस second वीडियो जिसमें मैंने format को explain किया था तो उसमें मैं पास एक comment आया था comment था किर्ती नरायना का उन्होंने पूछा था कि what is the percentage of healthy industry cost of work quality तो मेरे को feel हुआ कि मेरे को ये वीडियो में upload करना चाहिए था बट अगर वो miss हुआ तो आप सबको ये पता होना चाहिए इसलिए मैंने separate video बनाया instead of replying her on comment तो आईए चली देखते हैं तो question ये था कि what should be the percentage of industry cost of work quality तो देखिए अगर sales, total sales का cost of work quality 30 to 40% आ रहा है तो वो sigma level 2 है और से हम non competitive मानेंगे 20 to 30% of sales है तो sigma level 3 है 15 to 20% of sales है तो sigma level 4 है जिसको हम industry average कह सकते हैं 10 to 15% of sales है तो sigma level 5 है वही 10% sales के 10% से अगर कम है तो sigma level 6 कहलाएगा और वो world class होगा hopefully किती आपको answer मिल गया होगा अगर feel भी कोई confusion हो तो आप please comment में reply करें अगर आपको मेरे interview से related ऐसे और भी videos देखने हैं तो मेरे channel learn with runa को subscribe करें bell बटन को जरूर क्लिक करें जिसे मेरे latest videos की notification आपको मिल जाएंगे इसके लावा अब playlist में जाएं और यहाँ पे interview related जो videos है इससे आप अगर क्लिक करेंगे तो इसमें सारे जितने भी interviews से related videos होंगे पूरा playlist को view कर सकते हैं थैंक्यू फ्रेंड्स फोर वाचिंग